अगर सिनेमा कैमरे के बारे में कुछ सीखा है तो वो शाहरुख सर से। और रणवीर के साथ मुलाकात हुई, रानी रानी जी के साथ मुलाकात हुई, रणबीर के साथ वो मुलाकात और उसके बाद रॉकस्टार में मुलाकात, वो इंसान नहीं भूला। कैटरीना कैफ के साथ मैंने फितूर में उनको उर्दू की डिक्शन क्लासेस ली। देखिए, शुरुआत की जो Saawariya मैंने की, Saawariya एक्चुअली मुझे चकदे से पहले मिल गई थी, पर उसकी शूटिंग बाद में हुई। Saawariya में बहुत ही इंटरेस्टिंग रहा, बहुत ही छोटा कैरेक्टर था। पहले तो मुझे पता ही नहीं था मेरा कैरेक्टर क्या है, बस संजय लीला भंसाली ने बुलाया, मैं चली गई, क्योंकि मैं उनकी बहुत बड़ी वाली फ़ैन हूँ, और चली गई। और वहाँ पर जब उन्होंने ऑडिशन देखा, मेरा एक घंटे ऑडिशन चला और बहुत ही इंटरेस्टिंग इम्प्रोवाइजेशंस रही। उन्होंने मुझे ले लिया, मुझे कुछ नहीं पता था क्या है क्या नहीं है। फिर उन वो क्योंकि इतने कमाल के डायरेक्टर हैं, एक कमाल के टीचर हैं, बहुत ही कुछ सीखने को मिला। एक बात मैं चकदे में भूल गई कि हाँ, अगर सिनेमा कैमरे के बारे में कुछ सीखा है तो वो शाहरुख सर से। मैं उनकी बहुत जान खाया करती थी, ये मिड शॉट क्या होता है, क्लोजअप क्या होता है, वाइड शॉट क्या होता है, इतना नंबर लेंस क्या होता है, उतना नंबर लेंस क्या होता है। फिर वो बड़े पेशेंस के साथ मुझे सारी चीज़ें बताया करते थे, जिसका फ़ायदा मुझे Saawariya में हुआ और बहुत ही अच्छा लगा आ, काम करके संजय सर के साथ, और बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा। सबसे मज़ा आया कि जिस तरह chak de india में एकदम ही पैंट शर्ट टी शर्ट, और Saawariya में बहुत ही सजी धजी सी प्रोस्टिट्यूट का कैरेक्टर किया था, और ख़ुद आते थे संजय लीला भंसाली देखने के लिए कि कैसा मेकअप हुआ है। भरत एंड डॉरस मेरा मेकअप और हेयर करते थे, जो रानी मुखर्जी का कर रहे थे, तो मुझे बड़ी खुशी हुई और बहुत ही सीखने को मिला। जिस तरह से वो डायरेक्ट करते थे, जिस तरह से वो किरदार को समझाते थे, कमाल का एक्सपीरियंस रहा। थोड़ा टफ था क्योंकि संजय सर जो चाहते हैं, जो सोचा है, उनको एग्जैक्टली वैसा चाहिए, ना इंच ऊपर ना नीचे। तो थोड़ा सा एक एक्टर के लिए डिफ़िकल्ट हो जाता है, पर ठीक है, उन डिफ़िकल्टीज़ में भी बहुत कुछ सीखा। और रणवीर के साथ मुलाकात हुई, रानी रानी जी के साथ मुलाकात हुई, रणबीर के साथ वो मुलाकात, और उसके बाद रॉकस्टार में मुलाकात, वो इंसान नहीं भूला। एंड जिस तरह से वो मिला, वो मतलब काबिल तारीफ़ था। तो जैसे शाहरुख सर, जिनके लिए मैं बोल चुकी हूँ कि वो कमाल के एक्टर एंड कमाल के इंसान, उसी तरह रणबीर, तो वो सब रहा। फिर फिर आ, उसके बाद मैंने गजनी की, तो गजनी में भी मेरा अच्छा किरदार था, क्योंकि जो स्टोरी का पूरा टर्निंग पॉइंट मेरे फ़ोन से ही होता है। लोगों ने बोलते थे मुझे, जब फिल्म रिलीज़ हुई तो लोग बोलते थे आप पहले फ़ोन नहीं कर सकती थी। मैं ऐसे हो जाती थी, मतलब मैं मेरे को समझ नहीं आता था कि लोग इतना जुड़ गए थे कि अगर मैं पहले फ़ोन कर देती तो शायद जान बच जाती असिन की। तो उसमें भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा और मुझे पता चला, बड़ी खुशी हुई कि मुझे आमिर खान सर ने बहुत पसंद किया था। बहुत सारे ऑडिशन बहुत सारे ऑडिशंस गए थे तो उनमें से जो एक ऑडिशन मेरा पसंद आया, उन्होंने मुझे सिलेक्ट किया इस कैरेक्टर के लिए और अच्छा एक्सपीरियंस रहा। और फिर उसके बाद बहुत सारी फिल्म्स थी, जॉली एलएलबी, बॉस और सॉरी मुझे याद नहीं आ रही <laughs> बहुत सारी थी जिसमें मैंने एक एक दो दो सीन थे मेरे जो मैंने किए, लेकिन वो एक एक दो दो सीन भी बहुत बेहतरीन सीन थे जिनमें करने को मज़ा आया। नागेश कुकुनूर के साथ मैंने लक्ष्मी की, जो धनक की, जो उसमें अगेन छोटे कैरेक्टर्स थे पर कमाल का मज़ा आया। उस एक दो सीन में ही मुझे लगता है मैंने पचास सीन जी लिए थे, इतना और नागेश जी के साथ काम करके मुझे अच्छा लगा। फिर आ, सिलसिला जारी रहा अपना फिल्म्स का, टेलीविज़न का। आ, उसके बाद एक फ़िल्म मिली मुझे Motichoor Chaknachoor, जो जिसमें नवाज़ की मदर का कैरेक्टर था और बहुत ही बेहतरीन रोल था। और जब वो कैरेक्टर मुझे मिला तो मैंने कहा बस अब तो हो गया, बहुत बढ़िया कैरेक्टर है, जो चाहता है एक एक्टर की उसको ये रोल मिले। और देव मित्रा जो बिस्वाल उसमें उनकी डायरेक्टर थी और राइटर, और कमाल का लिखा था और कमाल की डायरेक्टर, मतलब माइंड ब्लोइंग, और काम करके भी खूब मज़ा आया। नवाज़ मेरा जूनियर है एनएसडी का, लेकिन बहुत बड़े स्टार है वो। आ, उनके साथ काम करके भी बहुत ही अच्छा लगा। वेरी डाउन टू अर्थ, ज़मीन पर हम लोग बैठे रहते थे, वैनिटी में नहीं जाते थे, बातें करते रहते थे। हम सात आठ एनएसडी के लोग थे उसके अंदर और खूब मज़ा किया, खूब मज़ा किया। और वो फिल्म रिलीज़ हुई, उस तरह से रिलीज़ नहीं हो पाई क्योंकि कोविड की वजह से, और फिर लेकिन नेटफ्लिक्स पर है और लोग उसको आज भी देखते हैं, पसंद करते हैं, बहुत अच्छा लगता है। फिर उसके बाद मैंने फ़िल्म की आ, सोनम गुप्ता बेवफा है, उसमें भी बहुत अच्छा किरदार था मेरा। और उसमें सुरेखा जी की वो लास्ट फिल्म थी मेरे साथ, वो मेरी सास का किरदार निभा रही थी और बहुत ही सुरेखा जी के साथ भी बहुत ही मज़ा आया। उनको सिर्फ दूर से देखा करते थे, थिएटर में भी, फिल्म में भी, पहली बार उनके से जुड़ने का मौका मिला, बहुत अच्छा रहा। फिर एक बहुत ज़बरदस्त चैलेंजिंग फिल्म मिली मुझे, आगरा, बहुत ही ज़बरदस्त चैलेंजिंग। और उसमें आ, मुझे जब बुलाया कनु बहल ने, आ, कनु को मैं बचपन से, जब वो छोटे थे मैं उनको तब से, क्योंकि उनके मम्मी पापा के साथ मैं काम कर चुकी हूँ, तो आ, कनु ने जब बुलाया तो मैंने उनके बारे में जाना कि वो उन्होंने क्या क्या किया, तो उन्होंने कुछ फिल्म्स बनाई हैं और बहुत ही इंटेलेक्चुअल किस्म की फिल्म बनाते हैं, आ, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और डार्क मूवीज़ तो मैंने सोचा मैंने आज तक ये फिल्म की नहीं है, तो इस तरह की फिल्म का भी एक्सपीरियंस होना चाहिए। और मैं गई, मेरा ऑडिशन हुआ, मुझे सिलेक्ट किया और फिर वर्कशॉप हुई। और वो वर्कशॉप हुई जो मैं स्टूडेंट्स के साथ करती हूँ, और जो वर्कशॉप कर रहे थे प्रशांत, वो मेरे स्टूडेंट थे। और मैंने उनको बोला, मैंने कहा मैंने अपने आप को ज़ीरो कर दिया है, आप भूल जाओ विभा मैम, पहली बात तो विभा मैम हटा दो, विभा बोलो, और मैं आपकी स्टूडेंट हूँ, मैंने अपने आप को एकदम न्यूट्रल कर दिया है, मुझे कुछ नहीं आता, आप जो बताएंगे उसको मैं लूँगी। एंड लिटरली मैंने वो किया। मुझे वो एक्सरसाइज पता थी कैसे करनी है, फिर भी उसके बावजूद मैंने अपने आप को समझाया मुझे नहीं पता ये एक्सरसाइज, मैंने ज़ीरो से शुरू की उसको। और उससे मुझे इतना, मुझे एज एन एक्टर अपने अंदर एक चेंज देखने को मिला, क्योंकि आप काम करते जाते करते जाते सीनियर होते जाते, आपको कोई बोलता भी नहीं है, आपको कोई बताता भी नहीं है कि आप गलत कर रहे हैं, सही कर रहे हैं। यहाँ एक रुक करके खुद को देखने का मौका मिला और बहुत ही टफ एक्सपीरियंस था, बहुत ही टफ शूटिंग थी, आ, आपको अंदर तक हिला देने वाली, चाहे आपको रोना है, गुस्सा करना है, आपको कुछ भी करना है, नफरत करनी है, उस चरम सीमा तक कनु लेकर के जाते थे जहां आप सुसाइड के अलावा और कुछ नहीं सोच सकते कि बस अब तो इससे अच्छा तो मर ही जाएं, अब नहीं करना हमें शॉर्ट। तो वहाँ जब तक उस चरम सीमा तक, तब तक वो नहीं करते थे। और मुझे लगता है कि उसका रिजल्ट आ रहा है मामी फेस्टिवल में हमारी फिल्म की बहुत तारीफ़ हो रही है और पाँच साल बाद वो आ, आई है, कांस फेस्टिवल में गई है, बुसान में गई है, बड़े बड़े फेस्टिवल्स में गई है, अभी मुंबई में उसका स्क्रीनिंग हो रही है और बहुत सुनने को मिल रहा है, तारीफ़ हो रही है, तो बहुत खुशी हो रही है कि जो हमारी मेहनत है वो सबकी मेहनत, सिर्फ एक्टर्स नहीं, पूरे जो क्रू है, डायरेक्टर, कैमरामैन, साउंड, एडीज़, सब जितने भी हैं, कॉस्ट्यूम, सब म्यूज़िक, एवरीथिंग माइंड ब्लोइंग। तो वो एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। और इसके बीच में मैंने वेब सीरीज़ भी की, घर वापसी की मैंने, जो कि पॉकेट एस की, जो कि बहुत ही बेहतरीन एक्सपीरियंस रहा और बहुत ही हिट हुई, हॉटस्टार पर है हमारी। फिर मैंने हशश की तनु, तनुजा चंद्रा जी के साथ। तनुजा जी की मैं तब से फ़ैन हूँ जब दुश्मन फिल्म आई थी, उनकी पहली फिल्म, पहली थी या पता नहीं, मुझे नहीं मालूम, पर मैं तब से उनकी फ़ैन, उनके साथ काम करने का मौका मिला। बहुत बड़ा रोल नहीं था, हार्डली मैंने पाँच छः दिन शूट किया उनके साथ, पर कमाल का एक्सपीरियंस, कमाल की महिला, ऐसे लोगों के साथ दिल करता है आप बस ज़िंदगी भर काम करते रहे करते रहे। और फिर मैंने आ, मेरी टीवीएफ के साथ मैंने बहुत काम किया, बहुत सारे स्केचेस किए हैं, वेब शो किए हैं। अभी मेरा who is your gynaec prime video पर है, वो अमेज़ॉन पर, who is your gynaec, Saba Azad हैं उसमें साथ में, तो वो मेरा अभी लेटेस्ट आया है। तो इस तरह से चलता जा रहा है। नीरजा कर रही हूँ मैं कलर्स का शो सनशाइन के साथ, उसमें भी बहुत अच्छा किरदार है, पहली बार एक बंगाली कैरेक्टर मैं निभा रही हूँ, तो चल रहा है ये सब। दो तीन फिल्म्स हैं जो लाइनअप हैं और जो थोड़ी टल रही हैं किसी वजह से, कभी लोकेशन की वजह से, कभी एक्टर की वजह से, कभी कुछ। तो दो तीन फिल्म्स हैं अभी, आ, मैं उनका नाम रिवील नहीं कर सकती, पर फिल्म्स हैं। एक मेरा टेलीविज़न चल रहा है, मेरा थिएटर भी चलता है। ये मैं आपको बताना, हाँ शायद मैंने बताया था कि मैंने थिएटर नहीं छोड़ा, मैं एक्टिंग करती हूँ। नादिरा बब्बर जो है, नादिरा ज़हीर बब्बर, उनके साथ एक प्ले कर रही हूँ, फुट नोट्स ऑफ लाइफ, हाशिए ज़िंदगी के, जो मैं पिछले पंद्रह साल से कर रही हूँ उनके साथ। और अभी भी उसके शोज़ थे, अभी अभी जयपुर में शोज़ हैं उसके। फिर मैं एक नाटक कर रही हूँ, कौन सलीम किसकी अनारकली, जो मैं हैदराबाद में शो करके आई हूँ, जो आ, मेरे बेटे के दोस्त हैं हसन जैदी, जो खोटे सिक्के में थे, वो खुद एक बहुत बेहतरीन एक्टर है, वो उसको प्रोड्यूस कर रहे हैं, उन्होंने लिखा भी है, और वो नाटक कर रही हूँ जिसका बहुत ही कमाल का रिस्पॉन्स आ रहा है। तो थिएटर भी चलता है और मेरी एक्टिंग क्लासेस भी चलती हैं। इंडिविजुअल ग्रुप की मैं नहीं कर पाती क्योंकि ग्रुप वर्कशॉप के लिए you need at least fifteen to one month, तो वो निकाल पाना, क्योंकि ईश्वर की कृपा से कुछ ना कुछ काम आता रहता है। तो इंडिविजुअल क्लासेस मैं लेती हूँ और मैं खुशकिस्मत हूँ कि इम्तियाज़ अली जैसे डायरेक्टर के साथ मैंने एक्टिंग तो नहीं की, आ, लेकिन आ, उनकी अभिनेत्री जिज़ैल जो लव आजकल में जिन्होंने वो सरदारनी का कैरेक्टर किया था, उनको मैंने डिक्शन की क्लासेस दी थी। फिर रॉक स्टार में मैंने नरगिस फाखरी, उनको पूरी डिक्शन की क्लासेस थ्री मंथ्स उनके साथ काम किया, आ, वो रणबीर के ऑपोजिट थी। एंड फिर उसके बाद मैंने डायना पेंटी कॉकटेल में उनके साथ मैंने उनके साथ पूरी एक्टिंग, वॉइस, डिक्शन पूरी सारी क्लासेस ली। फिर फ्रीडा पिंटो के साथ मैंने क्लासेस की। कैटरीना कैफ के साथ मैंने फितूर में उनको उर्दू की डिक्शन क्लासेस ली। फिर दीपिका पादुकोण के साथ थोड़ा सा वक्त बिताया ये जवानी है दीवानी के दौरान, फिल्म से पहले उनके साथ काम करने का मौका मिला तो एज एन टीचर। तो चिराग पासवान, आदर जैन, तो इस तरह से मतलब ये सिलसिला भी जारी है और एक्टिंग भी है, थिएटर भी है, फिल्म्स भी हैं, टेलीविज़न भी है, सब कुछ है, चल रहा है।